cbse का class tenth and class twelfth का result कब तक आ सकता है? ये सवाल सभी बच्चों के मन में है क्योंकि उन्होंने एग्ज़ाम दिए हैं तो वो वेट कर रहे हैं अपने result का। तो result को लेकर cbse की तरफ से कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुई है कि कब तक result आएगा, कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। लेकिन अगर हम बात करें अकॉर्डिंग टू न्यूज़पेपर या फिर जो भी हमारी मीडिया है, मीडिया के अकॉर्डिंग देखें तो result जो है आपका मई महीने में अनाउंस होने वाला है और जो कि बहुत ही जल्दी आपका रिलीज कर दिया जाएगा। ठीक है, कहाँ पे होगा? cbse की जो ऑफिशियल वेबसाइट है C B S E dot G O V dot in, इस वेबसाइट पे आपको result देखने को मिलेगा। और result जो है आपका आप वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हैं और एसएमएस वाली सुविधा भी होती है, उसके ज़रिए भी आप देख सकते हैं। और अगर आप इस न्यूज़पेपर कटिंग को पढ़ोगे तो आपको ये पता लगेगा कि जो cbse का जो result है उसका हम ये एक्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इसी मंथ में रिलीज़ हो जाएगा। ठीक है, और डेट और टाइम जो है वो अभी तक अनाउंस नहीं किया गया है cbse के द्वारा, बोर्ड के द्वारा, तो इसको लेकर केवल अंदाज़ा ही लगाया जा रहा है। और आपका जो result होगा आप result वेबसाइट के ज़रिए चेक कर सकते हैं और डिजी लॉकर वाली सुविधा जो आपको सरकार दे दी है तो आप डिजी लॉकर के तहत भी अपने result को सेव कर सकते हैं और उसमें देख सकते हैं। ये प्लेटफॉर्म रहेगा आपके लिए। ठीक है, इसके लिए result के लिए आपको C B S E dot result dot C B S E dot N I C पे भी आप जा सकते हैं और जो जी ओ वी वाली इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पे भी आप देख सकते हैं result को, यहाँ पे आपको result मिल जाएगा। अब देखिए बात करते हैं ऑफिशियल अनाउंसमेंट की। तो देखिए अभी तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई है cbse के द्वारा। तो आप जो न्यूज़ देखते हैं या फिर आप कई यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह देखते हैं तो किसी में आपको कोई फिक्स डेट नहीं मिलेगी क्योंकि कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुई ही नहीं है। अब बात करेंगे result की। अगर हम प्रीवियस ईयर को देखते हैं तो देखिए क्या होता था कि cbse का ट्वेल्थ क्लास का result जो था वो पहले अनाउंस होता था, उसके दो तीन दिन बाद, चार दिन बाद आपका क्लास टेंथ का result अनाउंस होता था। ये एक पैटर्न था। लेकिन इस बार ये कहा जा रहा है कि हो सकता है कि सेम डे में दोनों का result आ जाए। देखिए कंफर्म नहीं है पर मीडिया और रिपोर्ट के तहत हम ये बता रहे हैं। तो देखिए जो cbse का result है नॉर्मली वो क्या होता है कि मई मंथ में आपका आता था और कब आता था, ये मई के लास्ट वीक में आता था ज़्यादातर। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि ये थर्ड वीक में आ जाए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ये भी है इंपॉर्टेंट आपके लिए कि इस बार जो एग्ज़ाम हुए थे वो आपके पहले के मुकाबले जल्दी हुए थे, यानी आपके फेब मंथ में ही एग्ज़ाम शुरू हो गए थे, जो कि पहले कभी मार्च से स्टार्ट हुआ करते थे। तो आपका पंद्रह दिन पहले आपका एग्ज़ाम शुरू हुआ था। अगर इस तरीके से हम मान कर चलें तो हो सकता है आपका जो result है, ठीक है, कंफर्म नहीं, अगर हो सकता है ऐसा कि आपका थर्ड वीक या फोर्थ वीक से पहले आ जाए, यानी कि आपका पंद्रह मई के आसपास आ जाए, या फिर ज़्यादातर जो चांस होते हैं वो लास्ट वीक के ही होते हैं, यानी कि बीस मई से लेकर तीस मई के बीच में result जो है कभी भी अनाउंस हो जाता है। देखिए कोई पहले से भी कोई फिक्स डेट नहीं होती कि कब होगा। अगर आप पिछले दस साल के result की डेट उठाकर देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि बीस से तीस के बीच में तो कभी भी अनाउंस कर दिया जाता है, ठीक है, कभी भी। लेकिन हो सकता है कि थर्ड सेकेंड वीक या थर्ड वीक में आ जाए, ठीक है। तो देखते हैं कब आएगा result. बाकी आप ट्वेल्थ के एग्ज़ाम दे चुके हैं तो आप अब आगे के बारे में सोचिए कि आपको क्या करना है। आप कोई कोर्स करना चाहते हैं, आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, उस पर हम वीडियो बना देंगे पर्टिकुलर। आपको क्या करना चाहिए आफ्टर ट्वेल्थ, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आप ये भी लिख सकते हैं, हम इस पर वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे।